Hello friend, welcome to my channel Skill of Creative Mind by Anjana. Let's start video. Basic tool, cutter and woolen yarn. आज यहाँ हम कुछ नई एक्टिविटी करने वाले हैं। वो एक्टिविटी है एक लकड़ी के साथ में, और वो जो लकड़ी मैंने आप देख रहे हो कि ऐसे देखने पे तो लग रहा है कि मार्केट से ख़रीद के ला के मैडम बना रही होंगी, बट ऐसा नहीं है, ये मैंने खुद घर पे बनाया हुआ है। इसका डिटेल मैं आपको आगे बताऊंगी। और सबसे पहले हम लोग ऊन को बांध लेंगे एक कॉर्नर में। बांधने के बाद में आपको उसको राउंड करना है। एक ऊन को मैंने ट्वेंटी बार राउंड किया है, वैसे ही मैंने बाकी कलर को भी राउंड करना है। और बांधने के लिए भी एक ट्रिक है, अब जैसे ही आपका एक ऊन कंप्लीट होता है तो उसको खीले में मत बांधो, उसको कट करके वहाँ पे आप दूसरा कलर यूज़ करो। और जैसे कि मैंने यहाँ पे किया हुआ है, इससे आपका टाइम भी बचता है और राउंड करने के लिए काफ़ी अच्छा पड़ जाता है और बार बार बांधना नहीं पड़ता है कॉर्नर में। सेकंड थिंग is कि ये जब आप इसको राउंड कर रहे हो तो एक चीज़ का ध्यान देना कि जो आपका ऊन का कलर है वो एक पे एक होना चाहिए, एक के बाद एक नहीं होना चाहिए। और क्योंकि ये जो मैं ए, आपको बता रही हूँ एक पे एक और एक के बाद नहीं होना चाहिए, इसका भी एक लॉजिक है। क्योंकि जो मैं PomPom का पैटर्न चाहती हूँ इस टूल के थ्रू, उसके उसको मैं आगे आपको दिखाऊंगी कि वो कैसा बन के दिखने वाला है। तो इसमें आप मतलब जैसा चाहे वैसा आप डिज़ाइन भी दे सकते हैं, जैसा चाहे आप पैटर्न बना सकते हैं, राउंड करके मल्टी कलर के साथ में, या सिंगल कलर बनाएंगे तो भी बना सकते हैं। और एक चीज़ की इसमें जो ऊन है उसको आपको हंड्रेड टाइम घुमाना है। हंड्रेड टाइम घुमाने से क्या होगा कि आपका जो PomPom है वो बहुत ज़्यादा अच्छा उठ के आएगा, खिल के आएगा। आपको उसको बांधते वक्त एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आप उसको टाइट बांधें और लूज़ नहीं होना चाहिए। लूज़ होने से क्या होगा कि आप जब कट करोगे तो वो खुल जाएगा, अलग हो जाएगा फिर। तो बांधते वक्त इस चीज़ का ध्यान दें कि आप काफ़ी टाइट बांधें। और जब बांध रहे हो तो ये जो मैंने स्केल लिखा हुआ है मेज़रमेंट का, उसके माप से आप बांध सकते हैं। एक इंच का गैप रखा हुआ है मैंने। एक इंच का गैप रखने का बेनिफिट ये है कि जब आप कट करोगे तो वो डिवाइड हो जाएगा हाफ में, और फिर कटिंग करने के लिए काफ़ी इजी हो जाता है। ये जो स्केल बना हुआ है यहाँ पे। अब मैं आपको बताती हूँ कि ये जो लकड़ी है, ये मैंने घर में ही कहीं मेरे स्टोरेज में पड़ा था तो मैं लेके आई और फिर मैंने दोनों तरफ उसमें खिले ठोके। ठोकने के बाद में मैंने इस पर दो तीन बार एक्सपेरिमेंट किया है कि ये कैसा बनता है। उसके बाद मैंने ये आइडिया आप लोग तक शेयर कर रही हूँ, क्योंकि ये जो टूल है, ये टूल मैंने कहीं देखा नहीं है या नहीं कहीं मैंने सीखा नहीं है, ये मेरा खुद का ऑन क्रिएशन है। तो मैंने सोचा कि आप लोग तक ये आइडियाज़ शेयर करूँ, जिससे कि बहुत सारे घर तक मेरी आइडियाज़ पहुँचे और कम समय में बहुत ज़्यादा PomPom बना सके। और जो हम लोग पहले विधि यूज़ करते थे, चम्मच से बनाना, कांटे वाले चम्मच से बनाना, हाथ से बनाना या फुट्टे से बनाना या सांचे से बनाना, बहुत सारी ट्रिक थी यूज़ करने की, लेकिन उसमें हम सिर्फ एक बना पाते थे। लेकिन ये जो है, इस टूल से आप कम से कम बहुत सारे PomPom बना सकते हैं एक टाइम में, और इसमें टाइम ज़्यादा नहीं लगता है। इसको जब हम कट करना है, मैं आपको बताया था बहुत ध्यान से कट करना है और उसको घुमा घुमा के कट कीजिएगा। PomPom का जो ऊन है जो हमने टाई किया उसको आपको घुमा घुमा के कट करना है और इसमें जो भी एक्स्ट्रा थ्रेड होगा उसको आप कट कर लीजिए। बेसिकली इसमें बहुत कम ही धागे निकलते हैं। ये एक्स्ट्रा थ्रेड वो है जो हमने बांधे थे और बहुत कम रहता है कि इसमें कट करने के लिए ऊन निकलता है, ज़्यादा वेस्टेज मटेरियल भी नहीं निकलता, इसका बेनिफिट ये है। और हमारा ऊन बहुत जल्दी अच्छे से तैयार हो जाता है। एक रो में कम से कम 26 तो मिनिमम बन ही जाता है। और please like, subscribe and share my channel. Thank you for watching this video.